जैहिन दोस्तों आप सभी के अपना चानल बिहार टीवी पर स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ नुजज़ जहां देश अभी क्रोना वारिस बढ़ फुलू स्वाइन फुलू जैसी वारिस जनित बिमारियों से ही लल रहा था इसी बिच बिहार में एक और भयावा बिमारी ने अपनी दस्तक दे दी है पिछले साल 150 से ज़्यादा बच्चों की जान लेने वाला AES यानी चमकी बुखार फिर वापस आ गया है इस साल अब तक 5 बच्चों की इस बिमारी से मौत हो चुकी है जबकि 13 मैं तक रिपोर्ट किये गए मामलों की संख्या उन्चास है जो चिंटा जनक है क्योंकि AES जून और जुराई में चरंपर माना जाता है पिछले साल के परकोप के केंदर मुजफर पूल में इस साल पहले ही 20 मामले दर्ज किये गए हैं जबकि पुर्वी चंपारंज जिले में 13 दर्ज किये गए है कल हमारे दुआरा पूछे गए सवाल का बहुत सारी उसर्स ने कमेंट करके जवाब दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद उन में से कुछ के नाम है जितेंदर चोधरी, जीवन जियोती, सुल्तान अली, सैयद रिजवी, मुहमद शादाब, आलम, रिया कुमारी इनके अरावा और भी उसर्स ने कमेंट करके जवाब दिया था समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें, कल आपका नाम नेनी की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए बढ़तें आज के सवाल की तरफ आज का सवाल है, लोगडॉन से दुनिया में क्रोना की मामले घटे भारत में बढ़ है क्यों? हमारे इस कॉमेंट बॉक्स में जवाब दें, हमें आपके जवाब का इंतिजार रहेगा इसी परकार की आने वाली हर छोटी बड़ी ताजा खबरों को पाने के लिए हमारे यूटूब चैनल बिहार टीवी को सब्सक्राब करें और तुरक नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले